Hello friends, welcome to online study series. तो फ्रेंड्स, आज है 3 दिसंबर 2020। तो 3 दिसंबर 2020 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं हम सारे इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड वाले बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ ये नोटिफिकेशन वाली बेल वाली घंटी को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली समस्त वीडियो को नोटिफिकेशन हमेशा आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो का सबसे पहला नंबर क्वेश्चन आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में डिटेल जानकारी लेते हैं। तो क्वेश्चन आपसे ये बोल रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन फाइजर बायोएनटेक के इस्तेमाल को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो ब्रिटेन इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि Britain Covid nineteen vaccine Pfizer BioNTech के इस्तेमाल को मंजूरी करने वाला विश्व का सबसे पहला देश बन चुका है। फ्रेंड्स मैं बता दूं, इस वैक्सीन का निर्माण किया गया है अमेरिका में स्थित फाइजर और जर्मनी में स्थित बायोएनटेक के संयुक्त रूप से। ओके फ्रेंड्स, इसका एक यहाँ पे टीका जो कि पंद्रह डॉलर यानी कि पंद्रह डॉलर, ओके फ्रेंड्स, जो कि इसका मूल्य पड़ जाएगा इंडियन मूल्य ग्यारह सौ छब्बीस रुपया, यानी कि एक टीके की कीमत हो जाएगी ग्यारह सौ छब्बीस रुपया। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, इंडिया में आते आते इसके दाम और भी बढ़ जाएगा। और फ्रेंड्स वैसे ही इंडिया में आना मुश्किल है क्योंकि, क्योंकि इसका जो टेम्परेचर है ना फ्रेंड्स, इसका टेम्परेचर माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको मतलब कि रखना है। और इंडिया में यहाँ तक ट्रांसपोर्टर, ट्रांसपोर्ट में भी मतलब कि इतना मतलब कि आसान काम नहीं है। अगर आप इस वैक्सीन का ट्रांसपोर्ट भी करते हैं तो माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर इसे ला सकते हैं और भेज सकते हैं कहीं पे। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, जो कि विकसित देश नहीं है उन देशों में भी इस मतलब कि वैक्सीन को ले जाना बहुत ही मुश्किल देश हो गया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं इसके बारे में, सबसे पहले अगर आप इस टीके को एक तारीख को इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब कि पहले दिन इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अगला जो टीका आपका लगेगा तीन हफ्ते बाद, इस तारीख से तीन हफ्ते बाद इसका दूसरा टीका लगेगा। ओके फ्रेंड्स, अब यहाँ पे बात आई है थोड़ा सा क्या कि ब्रिटेन की। तो ब्रिटेन की कैपिटल कहाँ पे है? तो लंदन। इसके पीएम कौन है? तो बोरिस जॉनसन। ओके फ्रेंड्स, इसके संसद का नाम क्या है? तो पार्लियामेंट। और मुद्रा यहाँ पे क्या चलता है? तो पाउंड स्टर्लिंग। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोले फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा बुरेवी क्या है? तो बुरेवी क्या है? एक चक्रवाती तूफान है। तो चक्रवाती तूफान जो कि एक बुरेवी है, चर्चा में रहा है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं ये क्या है? एक चक्रवाती तूफान है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोले फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं। तो यूएस स्थित institute of electrical and electronics engineer यानी कि आई ई ई ई यानी कि I triple E ने किस भारतीय वेधशाला को माई माइलस्टोन का दर्जा दिया है? तो यहाँ पे देख सकते हैं जियांट मेट्रीवे यानी कि रेडियो टेलीस्कोप पुणे में, जो कि पुणे में ये कंपनी है, इस कंपनी ने माइलस्टोन का दर्जा दिया है किसको? आई ई I triple E के, यानी कि institute of electrical and electronics engineers. और फ्रेंड्स मैं बता दूं यहाँ पे गिरवाली ऑब्जर्वेटरी है, यहाँ पे देखिए पूरे ऑब्जर्वेटरी का नाम दिया गया है जो कि गिरवाली ऑब्जर्वेटरी है कहाँ पे? तो पुणे में। इंडियन एस्ट्रोनॉमिकल यहाँ पे ऑब्जर्वेटरी है, वो कहाँ पे? हनिया में है। यहाँ पे देख, देख सकते हैं कि वैनु बापू ऑब्जर्वेटरी है, ये कहाँ पे? वेलोर में है। और फ्रेंड्स चलिए आगे हम बढ़ते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहे हैं कि हाल ही में भारत में अमेरिका भारत ने अमेरिका से कितना M Q nine B Sea Guardian drone lease पर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिए, मैं बहुत ही डिटेल में इस वीडियो को कवर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं बता दूं कि हाल ही में भारत ने अमेरिका से मतलब कि M Q nine B Sea Guardian drone जो लीज पर लिया है उनकी संख्या है दो, यानी कि दो M Q nine B Sea Guardian drone पर लिया गया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं एक साल के लिए जो कि मतलब कि लिया है, इंडिया ने क्या किया है, इस लीज को, लीज पर जो ड्रोन लिया है एक साल के लिए लिया है। इस ड्रोन को U A V U A V भी कहते हैं। इस ड्रोन को यू ए वी यानी कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल, यानी कि इस मतलब कि ड्रोन को बिना किसी मानव रहित मतलब कि बिना किसी मानव के द्वारा ही संचालित किया जा सकता है। इसका निर्माण किया गया है अमेरिका के, मतलब कि इसका निर्माण कौन किया है तो अमेरिका के जनरल एटॉमिक्स ने किया है। बड़े-बड़े हमलों में इसका उपयोग किया जाता है। खास बात यह है फ्रेंड्स इस ड्रोन की, ये तीस घंटों से भी ज़्यादा चालीस हज़ार फीट से ऊंचाई पर ये उसे उड़ाया जा सकता है। भारत के रक्षा मंत्री ने थ्री मतलब बिलियन डॉलर यानी कि तीन बिलियन डॉलर जो कि रक्षा मंत्री है, तीन बिलियन डॉलर में से ऐसे तीस मतलब कि तीस ड्रोन खरीदने का यहाँ पर निर्णय लिया है, यानी कि अपना टारगेट बनाया है। और फ्रेंड्स मैं आगे बता दूं इस ड्रोन के बारे में, सबसे पहले अभी अभी तक मतलब कि फिलहाल छः मतलब कि ड्रोन को खरीदने का निर्णय लिया गया है, जबकि यहाँ पे खरीदना तो बात दूर की है, अभी तक मतलब कि अमेरिका मतलब कि भारत के जो रक्षा, रक्षा मंत्री है इन ड्रोन को दो को लीज पर लिए हैं। अभी मतलब कि फंड आते ही क्या करेंगे, लीज मतलब कि खरीद लिया जाएगा। चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर अगला क्या बोल रहा है फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। देखिए क्वेश्चन ध्यान से सुनिए क्या बोल रहे हैं कि बीसवें श्रीलंका आर्थिक शिखर सम्मेलन 2020 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो निर्मला सीतारमन ने बीसवें श्रीलंका आर्थिक शिखर सम्मेलन 2020 में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। ओके फ्रेंड्स, तो ये कौन है? तो केंद्रीय वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा ये श्रीलंका आर्थिक शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन किया गया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं इसका मेन टारगेट क्या है, तो व्यवसाय व आर्थिक मुद्दों पर चर्चा किया गया है इस आर्थिक सम्मेलन के द्वारा। ओके फ्रेंड्स, चलिए इस सम्मेलन का उद्घाटन कौन किया है, तो श्रीलंका के राष्ट्रपति गोताबाया राजपक्षे ने। इसका विशेष आप सुन लीजिए कि road map for take off driving a people centric economic revival. Okay friends, चलिए आगे क्या बताया जा रहा है फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले आगे ये बताया जा रहा है कि मान लीजिए यहाँ पे बात किया गया कहाँ का, श्रीलंका का। तो श्रीलंका का कैपिटल कहाँ पे है, तो श्री जयवर्धनेपुरा कोटे। प्रेसिडेंट कौन है, तो गोताबाया राजपक्षे, जैसे कि मैंने बताया। इसके पीएम यानी कि प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो महिंदा राजपक्षे। संसद का नाम भी क्या है, तो पार्लियामेंट। मुद्रा यहाँ पे क्या चलता है, तो रूपी। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला नंबर क्वेश्चन, चलिए अगला नंबर क्वेश्चन क्या बताया जा रहा है फ्रेंड्स, समझिए कि निम्न में से किस राज्य की क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि किसके द्वारा निर्मित ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल की एंटी शिप वर्जन का हाल ही में बंगाल की खाड़ी में सफल परीक्षण किया गया। तो डीआरडीओ के द्वारा डीआरडीओ के द्वारा निर्मित ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल के एंटी शिप वर्जन का हाल ही में बंगाल की खाड़ी में सफल परीक्षण किया गया है। ओके फ्रेंड्स, इस मतलब कि मिसाइल को कहाँ पे मतलब कि परीक्षण किया गया है, तो बंगाल की खाड़ी में सफल परीक्षण किया गया है। इस मिसाइल का निर्माण फ्रेंड्स मैं बता दूं कि रूस के सहयोग से भारत में किया गया है। ओके फ्रेंड्स, इस मिसाइल का जो आपका मतलब कि निर्माण कहाँ पे किया गया है, तो इंडिया में ही किया गया है, रूस की सहायता से किया गया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं यहाँ पे ऑप्शन आया है डीआरडीओ, तो डीआरडीओ के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं। तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट एंड यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन। क्या बोला कि डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो defence research and development organisation. इसकी स्थापना कब किया गया था, तो 1958 में, यानी कि उन्नीस सौ अट्ठावन में इसका यहाँ पे स्थापना किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो न्यू दिल्ली में। इसके चेयरमैन कौन है, तो जी सतीश रेड्डी। और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि डीआरडीओ का यहाँ पे डीआरडीओ का मोटो क्या होता है, तो डीआरडीओ का मोटो ये होता है कि बलस्य मूलम विज्ञानम, यानी कि strength origin is in knowledge. चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि निम्न में से किस राज्य की सरकार ने द्वारे सरकार नामक अभियान शुरू किया है। तो द्वारे अभियान मतलब कि द्वारे सरकार नामक अभियान कौन शुरू किया है, तो पश्चिम बंगाल की सरकार ने द्वारे सरकार नामक अभियान को शुरू कर दिया है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं ये अभियान किस लिए शुरू किया गया है, तो राज्य के कल्याणकारी योजनाओं के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इस अभियान को लागू किया गया है। इसके तहत घर घर जाकर वहाँ के वहाँ के अधिकारियों को यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बता दूं कि इसके द्वारा क्वेश्चन नंबर सात को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि निम्न में से किस राज्य की सरकार ने द्वारे सरकार नामक अभियान शुरू किया है? तो द्वारे सरकार नामक अभियान जो शुरू किया है पश्चिम बंगाल की सरकार ने द्वारे सरकार नामक अभियान को शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स मैं बता दूं कि राज्य की कल्याणकारी योजनाओं के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इस अभियान को लागू किया गया है। इसके तहत घर घर जाकर वहाँ के आधिकारिक लोगों को या फिर राज्य के ग्यारह कल्याणकारी मतलब योजनाओं के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे ये सब। ओके फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि द्वारे सरकार के मतलब होगा कि दरवाजे पर सरकार। और फ्रेंड्स मैं बता दूं इसका जो आयोजन यानी कि इस अभियान का जो आयोजन किया जाएगा एक दिसंबर से लेकर तीस जून तक किया जा रहा है, जो कि मात्र यहाँ पे दो महीने के लिए इस आयोजन का गठन किया गया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं इसका जो यहाँ पे द्वारे सरकार का जो गठन किया गया था 26 जनवरी 1950 को किया गया था। अब यहाँ पे बात छिड़ी थी किसकी, पश्चिम बंगाल की। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि पश्चिम बंगाल की राजधानी कहाँ पे, तो कोलकाता। इसके मुख्यमंत्री कौन है, तो ममता बनर्जी। राज्यपाल का नाम क्या है, तो जगदीप धनखड़। और फ्रेंड्स आगे बताऊं कि मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो टीबी राधाकृष्णन। हाई कोर्ट यहाँ पे, हाई कोर्ट लोकेटेड कहाँ पे है, तो कोलकाता में ही है। और यहाँ पे पश्चिम बंगाल में जिलों की संख्या कितनी है, तो 23। और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि निर्वाचित सीट है यानी कि निर्वाचन जो सीट है लोकसभा 42 है। ओके फ्रेंड्स, और यहाँ पे राज्यसभा में 16 है और विधानसभा दो सौ पंचानवे है। राजकीय चिन्ह यहाँ पे क्या है, तो राजकीय पशु देख सकते हैं यहाँ पे राजकीय पशु फिशिंग कैट। राजकीय पक्षी का नाम क्या है, तो सफेद गर्दन वाला किंगफिशर। और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि राजकीय वृक्ष का नाम क्या है, तो चेटियन। राजकीय फूल कौन है, तो शेफाली। ओके फ्रेंड्स, चलिए आगे यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बता दूं पश्चिम बंगाल के बारे में। तो पश्चिम बंगाल के यहाँ पे लोक नृत्य का नाम क्या है, तो काठी। यहाँ के लोग काठी पसंद करते हैं, गंभीरा पसंद करते हैं, ढाली, बाउल और मरसिया का यहाँ पे इसके प्रसिद्ध लोक नृत्य है। राष्ट्रीय उद्यान कौन से है, तो सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान जो कि टाइगर रिजर्व। और यहाँ पे देख सकते हैं जलदापाड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, नेउरा मतलब कि वैले राष्ट्रीय उद्यान है, सिगिलीला राष्ट्रीय उद्यान है, गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान है। और यहाँ पे देख सकते हैं टाइगर रिजर्व जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। और फ्रेंड्स मैं बता दूं पश्चिम बंगाल की जो जनजातियाँ है, जनजातियों का नाम क्या है, तो लोघा नाम की जनजातियाँ यहाँ पे रहती है। और यहाँ पे एक परियोजना का नाम है यानी कि बांध है जो कि कांस कांगसावती परियोजना का नाम है। ओके फ्रेंड्स, जो कि कांगसावती नदी पर स्थित है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले नंबर क्वेश्चन के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं। हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने पेरिस जलवायु समझौते यानी ए आई पी ए के कार्यान्वयन के लिए किस मतलब कि किसके अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय अंतर मंत्रालय यानी कि समिति का गठन किया है, तो आरपी गुप्ता ने हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय यानी कि ए आई पी ए के कार्यान्वयन के लिए मतलब कि इसकी अध्यक्षता उच्च स्तरीय मतलब कि अंतर मंत्रालय मतलब कि समिति का गठन किया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं जो आर पी गुप्ता है ना, आर पी गुप्ता का जो नाम आया है तो ये क्या है, तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय में सचिव है। और यहाँ पे बात आई थी किसकी, ए आई पी ए की। तो ए आई पी ए की फुल फॉर्म क्या होती है, तो अपेक्स मतलब कि committee for implementation of Paris मतलब कि आर्गुमेंट, ठीक है। चलिए ए आई पी ए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ए आई पी ए का नाम एक बार और सुन लीजिए, apex committee for implementation of Paris agreement. और फ्रेंड्स मैं बता दूं यहाँ पे बात आई थी क्या कि पेरिस जलवायु समझौता, तो पेरिस जलवायु समझौता कब किया गया था, तो 2015 में समझौता ये किया गया था। ओके फ्रेंड्स, और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो समझौता किया गया था उसका मेन टारगेट क्या था, तो ग्रीन हाउस उत्सर्जन को कम करने के लिए उद्देश्य इसका मतलब कि रखा गया था। और फ्रेंड्स मैं बता दूँ जब किया गया था एक सौ पंचानवे देशों ने भाग लिया था, जो कि एक सौ पंचानवे देश मतलब कि द्वारा ये पेरिस जलवायु समझौता मतलब कि किया गया था। और अभी अमेरिका इस देश से मतलब कि इस समझौते से अब इस 195 से बाहर निकल गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि हाल ही में विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस यानी कि वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे कब मनाया जाता है, तो यहाँ पे 2 दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को एक भारतीय कंपनी ने शुरू किया था जो कि 2001 में शुरू किया गया था। अब यहाँ पे 2020 चल रहा है यानी कि 2020 चल रहा है, तो ये मतलब कि इस वर्ष का बीसवां संस्करण होगा। और फ्रेंड्स मैं बता दूं ये जो मतलब कि विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस है ना, एक इंडियन कंपनी यानी एन आई I T ने इसको मतलब कि मतलब क्या किया था, शुरू किया था। और फ्रेंड्स मैं बता दूं एन आई I T का जो मतलब स्थापना किया गया था 1981 में किया गया था। कब किया गया था, 1981 में किया गया था। और एन आई I T का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो गुरुग्राम में है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो है इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य है डिजिटल एंड कंप्यूटर साक्षरता के प्रति लोगों को जागरूक करना, जो कि 1 दिसंबर यहाँ पे आया ना, 1 दिसंबर को क्या मनाया जाता है, तो विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझते रहिए, पसंद आए तो लाइक कमेंट और अपने दोस्तों में शेयर भी करते रहिएगा। बाटा कॉर्पोरेशन के किस भारतीय को नया वैश्विक मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त किया गया है, तो अभी संदीप कटारिया को एलेक्सिस नसाड की जगह बाटा कॉर्पोरेशन के मतलब कि भारतीय को मतलब भारतीय कंपनी है जो कि वैश्विक मुख्य मतलब सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं इसके पहले संदीप कटारिया मतलब कि कटारिया जो थे, अब इसके पहले क्या थे, बाटा इंडियन कंपनी के क्या थे, सीईओ थे। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और इसका मतलब कि इसके ये वीडियो का सबसे अंतिम क्वेश्चन होगा। ओके फ्रेंड्स, देख सकते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि लगभग तीन दशक बाद किस देश ने पहली बार भारत से चावल का आयात करना शुरू किया है? तो चाइना ने, यानी कि चीन ने अभी तीन दशक बाद इंडिया से मतलब कि चावल खरीदने का आयात शुरू कर दिया है। और फ्रेंड्स मैं बता दूं जो कि तीन दशक बाद मतलब चाइना ने यहाँ पे चावल खरीदना शुरू कर दिया है। मैं बता दूं फ्रेंड्स, भारत जो है चावल का सबसे बड़ा निर्यातक देश है, वही चीन चावल का सबसे बड़ा आयातक देश है, जो कि पूरे विश्व लेवल की मैं बात कर रहा हूँ। चाइना ने हाल ही में अपना यान एक चांग ई फाइव के नाम से लॉन्च किया था, जो कि सफल हो चुका है और ये चांद पर उतर भी गया है। और फ्रेंड्स मैं, मैं बता दूं यहाँ पे ऑप्शन में चाइना की बात हो रही है तो चाइना की कैपिटल कहाँ पे है? तो बीजिंग में। इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो शी जिनपिंग। और इसके प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो ली केकियांग। और इसके संसद का नाम क्या है? तो नेशनल पीपुल्स कांग्रेस। और यहाँ पे चाइना में मुद्रा क्या चलता है? तो रेनमिनबी यूयान, यूयान यहाँ पे मतलब कि चलता है, मतलब यहाँ पे मुद्रा। चलिए अब फ्रेंड्स हम बढ़ेंगे जो कल वाले क्वेश्चन के बारे में, जो कल वाले मैं क्वेश्चन पूछा था आपसे, तो कल मैं आपसे क्या क्वेश्चन बोला था, हाल ही में किस खेल संस्था को राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता प्रदान की गई है? तो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया को हाल ही में मतलब कि राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता प्रदान की गई है। बहुत से म-, मतलब कि मोस्टली कैंडिडेट ने, स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा और बहुत से स्टूडेंटों ने इसका राइट आंसर दिया। तो मैं भी आपसे यही बोल रहा हूँ कि अगर आप मतलब कि मेरे पूछे जाने वाले क्वेश्चन के बारे में डिटेल में जानते हैं तो आप ऑप्शन में इसका राइट आंसर दीजिए और डिटेल में लिखिए, क्योंकि लिखी हुई चीज़ें हमेशा याद रहती है। चलिए आगे अगला मैं क्वेश्चन क्या बोला था, अगला क्वेश्चन ये है कि 26 नवंबर 2020 को आभासी रूप से तीसरे global renewable energy investors meet and expo का उद्घाटन किसने किया? तो नरेंद्र मोदी, इंडिया के जो कि पीएम है, इस उद्घाटन का मतलब कि उद्घाटन किए थे। चलिए आगे आज का जो सवाल है, क्या सवाल है? तो हाल ही में विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया गया? तो 26 नवंबर, 27 नवंबर, 24 नवंबर, 25 नवंबर। इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस के बारे में डिटेल में जानते हैं तो आप कंफर्म ही जरूर जरूर लिखिएगा, क्योंकि लिखी हुई चीज़ें हमेशा याद रहती है। चलिए आज का फिर दूसरा सवाल क्या है, देख सकते हैं कि हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार स्तर की चौथी त्रिपक्षीय बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो दिल्ली में, हैदराबाद, कोलंबो या माली में। तो इसका भी राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, तो इस वीडियो पर लाइक कमेंट अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपके वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन होगा जहाँ पे सब्सक्राइब लिखा हो रेड कलर में, तो उसको आप प्रेस करेंगे तो हो जाएगा ब्लैक, तो उसे आप ब्लैक कर दीजिए। और साथ ही साथ उसके आगे यहाँ पे होगा मतलब कि बेल वाली ऑल नोटिफिकेशन दबा लीजिएगा, ताकि मेरी आगे आने वाली समस्त वीडियो को नोटिफिकेशन भी आपको आसानी से मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। तो जय हिंद, जय भारत।